नमस्कार, मैं हूँ देवंकुर वधावन। Rajasthan Tak के सभी दर्शकों का बहुत स्वागत है। 28 जून को जिस निर्ममता से उदयपुर में कन्हैया लाल की हत्या कर दी गई, उसके बाद प्रदेश में लोगों के बीच रोष बना हुआ है, भारी आक्रोश है। आप समझ सकते हैं कि क्यों शहर के बाद शहर और जिले के बाद जिले जिस तरह से जुलूस निकल रहे थे, जिस तरह से विरोध प्रदर्शन हो रहा था, लोगों के अंदर कितना गुस्सा है, कितना आक्रोश है, क्योंकि उनको लगता है कि अभी तक कन्हैया लाल के हत्या के लिए जो जिम्मेवार लोग हैं उनको सजा नहीं मिली है। देखिए, जो पूरी साजिश है, उस पूरी साजिश की जो तफ्तीश है उसमें नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी यानी कि एनआईए जुटी हुई है और कहा जा रहा था कि छह से ज्यादा गिरफ्तारियाँ इस पूरे मामले में अभी तक हो चुकी हैं और तार से तार और कड़ी से कड़ी जोड़ने की कोशिश चल रही है। एक जो बात बड़ी निकलकर सामने आई है वो ये है कि जिस दिन मोहम्मद रियाज अत्तारी और गौस मोहम्मद ने वो वीडियो बनाया था जिसमें वो कह रहे थे, जिसमें वो बात कर रहे थे, 17 जून का जो वीडियो बताया जा रहा था, उसी दिन गौहर चिश्ती नाम का बंदा अजमेर में नारे लगवा रहा था। क्या वो नारे थे? वो नारे थे सिर को तन से जुदा करने वाले, वो नारे थे लोगों को उकसाने की कोशिश करने वाले। तो क्या गौहर चिश्ती का कोई नाता मोहम्मद रियाज अत्तारी से है? क्या इन दोनों के तार पाकिस्तान से जुड़े हुए हैं? कहा यह भी जा रहा था कि जिस दिन मोहम्मद रियाज अत्तारी और गौस मोहम्मद 2611 नंबर वाली बाइक से भागकर उदयपुर से राजसमंद भीम की तरफ जा रहे थे, तो उनका असली जो मोटिव था वो अजमेर जाने का था। क्या मोहम्मद रियाज अट्टारी अजमेर पहुंचकर गौहर चिश्ती से मिलने वाले थे? क्या इस पूरी साजिश के रचयिता अजमेर में बैठे हुए हैं? क्या इसकी साजिश जो हुई वो उसी दिन हुई थी जिस दिन अजमेर दरगाह के प्रीमाइसिस से बताया जा रहा था कि नारे लगे थे? ये बड़ी बातें हैं, इन सब की तफ्तीश होना जरूरी है। क्यों पुलिस ने उन नारों के बावजूद अभी तक गौहर चिश्ती की गिरफ्तारी नहीं की है? एक के बाद एक जिस तरह से पुलिस की लापरवाही कह लीजिए या आँख मूंद लेना कह लीजिए, उसका रवैया उसको कटघरे में खड़ा करता है।
तो वहीं दूसरी तरफ मुख्यमंत्री अशोक गहलोत कहते हैं कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी इसके बारे में सामने आकर बात कहें। जिस तरह से देश में हिंसा फैली है, देश में आक्रोश है, देश में जो सांप्रदायिक तनाव पैदा हुआ है, उसको लेकर मुख्यमंत्री अशोक गहलोत चाहते हैं कि खुद नरेंद्र मोदी सामने आकर बोलें। नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री हैं, उनको बिल्कुल सामने आकर बोलना चाहिए। पर क्या अशोक गहलोत इस बात का जवाब देंगे कि इस प्रदेश की पुलिस क्या सो रही थी? जब कन्हैया लाल का हत्याकांड हुआ तो वो कहां थी? कन्हैया लाल ने कितनी बार गुहार लगाई कि उनको बचा लिया जाए, कि उनको सुरक्षा दी जाए, कि उनकी जान खतरे में है, तो वो पुलिस तब कहां थी? क्या पुलिस केवल समझाइश करके उनको घर भेजने में लगी थी? ये जो सवाल हैं, इसका जवाब तो जो प्रदेश के गृह मंत्री हैं उनको देना चाहिए, और गृह मंत्री खुद अशोक गहलोत हैं। सलमान चिश्ती का जिस तरह से वीडियो सामने आया, जिस तरह से उन्होंने नुपुर शर्मा का सर काटने पर बाउंटी ऑफर कर दी, कहा कि मैं घर दूंगा, उसके बाद जो कुछ सामने आया वो भी स्तब्ध करने वाला था। जिस तरह से पहले तो पुलिस उनकी गिरफ्तारी नहीं कर पाई और उसके बाद जब गिरफ्तारी हो गई तो ये कहा जा रहा था, यह आरोप लग रहा था अजमेर पुलिस के ऊपर कि उसने सलमान चिश्ती को ये पाठ पढ़ाने की कोशिश की कि तुम कह देना कि नशे में थे। अगर पुलिस गलत नहीं है तो इस पूरे मामले की विजिलेंस से जांच क्यों बिठाई गई है? क्यों थाने के प्रभारी को वहां से हटा दिया गया है? इस बात का जवाब क्या मुख्यमंत्री अशोक गहलोत को नहीं देना चाहिए? एक और बात सामने आई है, एक वहां के सूफी हैं, सलमान चिश्ती है उनका भी नाम, और उनका कहना है कि उनकी तस्वीर गलत तरीके से इस्तेमाल की जा रही है। उनका कहना है कि जो वीडियो वायरल करने वाला या वीडियो बनाने वाला खादिम है वो तो हिस्ट्री शीटर है, क्रिमिनल है, उससे मेरा कोई लेना देना नहीं है, पर फिर भी बात उसकी कही जा रही है पर तस्वीर मेरी इस्तेमाल हो रही है। उन्होंने कहा है कि नोट जारी करने के बावजूद इस तरह की हरकतें जारी हैं और अगर ये आगे भी रही तो वो प्रेस काउंसिल ऑफ इंडिया में शिकायत करेंगे। देखिए, मुद्दा गंभीर है इसलिए क्योंकि किसी कसूरवार की वजह से किसी निर्दोष को, उसकी इमेज को, उसके कैरेक्टर को मेलाइन करना सही नहीं है और इसीलिए जरूरी है कि अगर उनकी गलत तस्वीर का इस्तेमाल हो रहा है, जिसको लेकर उन्होंने पब्लिकली बोला भी है, तो ऐसा नहीं होना चाहिए।
तो वहीं मुख्यमंत्री अशोक गहलोत, जो कि शनिवार के दिन देश के गृह मंत्री अमित शाह से मिले थे, अपनी बात पुरजोर तरीके से रखी। उनको समझ लेना चाहिए कि वो हर बात का ठीकरा केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर नहीं फोड़ सकते। और जहां तक देश के कानून व्यवस्था की बात है, जो देश की व्यवस्था की बात है, अगर उसके लिए सरकार है तो प्रदेश में जो कानून व्यवस्था है उसकी जिम्मेवारी अशोक गहलोत की है। कैमरा पर्सन मनीष के साथ मैं देवंकुर वधावन, rajasthan Tak के लिए।